ओम सांती कलास में आप सभी का स्वागत हैं आज की देट में समझेंगे कैसे भीहिन के जोर को हम सकेंडों में सोल्व करते हैं देखो क्या लिका हुआ है तीन बटे दो पलस साथ बटे दो इसको किस तरह से सकेंडों में बनाएंगे जिस भीहिन का हर समान हो उसमें डाइरेक्ट अंस को जोर दिया जाता है जैसे साथ तिन दो बटे दो हो गया एंसर उसी तरह से जिस भीहिन का हर समान हो उस भीहिन में डाइरेक्ट अंस को जोर दिया जाता है आठ पांच तेरा बटे तीन एंसर बनके तयार इसी तरह से भी क्या समझाए कि जिस भीहिन का हर समान हो उस भीहिन में डाइरेक्ट अंस को जोर दिया जाता है तो नो साथ कितना हो जाएगा सोलो बटे चार इसी तरह से इसे समझना है दो सा आठ अठारो बटे पांच दो सा बारो बाइस बटे चो यानि की अंसर तयार बारो चोदो चबीश बटे साथ अंसर बनके तयार है यानि की समझना है जिस भीन का हर समान हो उस भीन में डाइरेक्ट अंस को जोर दिया जाता है और अंसर बनके तयार है अखे लाम पांच अ झाल